दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आ चुका हूं, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर आप सभी को साफ-साफ पता लगने वाला है कि pi network की जो ऑफिशियल लॉन्चिंग होने वाली है वो कौन सी डेट को होगी। हाँ दोस्तों, आप सबने सही सुना, pi network की जो ऑफिशियल लॉन्चिंग होगी वो कौन से डेट को होगी वो आप सभी को आज पता लगने वाला है। pi network का जो ट्रेडमार्क है ऑफिशियली अप्रूव हो चुका है। एक्सपर्ट्स ने टेन हाईलाइट्स पॉइंट्स बताए हैं pi network के जो जीसीवी वैल्यूएशंस होता है उसके चैलेंजेस के बिहाफ पे जो फेस करने को मिल सकता है pi network को। तो कहीं ना कहीं आज की वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें पता लग जाएंगी कि pi network की फ्यूचर की ग्रोथ कैसे होने वाली है और एक्सपर्ट्स का मानना क्या है और लॉन्चिंग कब होगी। तो वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखना, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आएगी। और एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें एंड डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे बताया जा रहा है experts highlight ten challenges facing Pi Network GCV ambition post mainnet launch. तो यहाँ पे आप सभी देखते हो कि टेन पॉइंट्स की बात की जा रही है, वो क्या है अब हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि अभी आप सभी को पता है कि बहुत सारे लोग pi network के जीसीवी को सपोर्ट करते हैं, जो कि तीन लाख चौदह हज़ार यूएस डॉलर के आसपास आप सभी को देखने को मिलता है, जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। बट मैं इस चीज़ से एग्री नहीं करता, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ प्रमोशनल पर्पज़ के लिए लिखा गया है, इसका रियलिटी से कोई भी मतलब नहीं है। अगर आप इस अमाउंट को आईएनआर के अंदर कन्वर्ट करोगे तो टू पॉइंट सेवन करोड़ से ऊपर का अमाउंट होता है, जो कि pi network का कभी भी पॉसिबल नहीं होने वाला। बिटकॉइन भी जो सबसे हाईएस्ट किया था वो सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर गया था, वो दो हज़ार इक्कीस के अंदर। तो आप सोचो, बिटकॉइन को तो पैसे लगा के माइन करके मतलब किया गया था और उसको भी आठ से दस साल लगे थे अपना रियल वैल्यूएशन लाने में। और pi network की यहाँ पे हम बात करें तो pi network बेसिकली फ्री की माइन की जाने वाली क्रिप्टो करेंसी है, तो ऐसा तो यहाँ पे बिल्कुल पॉसिबल नहीं हो सकता। मैं वही चीज़ बताता हूँ जो रियल होती है। अब हम चलते हैं कुछ पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। लैक ऑफ मार्केट डिमांड, इसका मतलब सिंपली यही है कि मार्केट के अंदर किस तरीके से pi network की डिमांड क्रिएट होती है। और अभी हाल फिलहाल के अंदर आप सभी को पता है कि pi network की जो बेस माइनिंग रेट है वो डाउनफॉल में जा रहा है और कहीं ना कहीं पॉजिटिवली देखो तो ये सही भी चीज़ है। अगर pi network अभी भी अपनी माइनिंग की जो रेट है उसको बढ़ा दे या कांस्टेंट रखे तो इससे कोई बेनिफिट नहीं होगा। मतलब जो पुराने पाइनियर्स थे उन्होंने अपने टाइम में मतलब तीन से चार साल पहले अच्छा खासे pi कॉइन्स को माइन कर लिया है, ठीक है, मतलब उस टाइम की बात करें। और जो लोग अभी इसको ज्वाइन कर रहे हैं वो लोग उतना नहीं माइन कर पा रहे क्योंकि बेस रेट ही कम है। पहले क्या था कि आप एक दिन के अंदर अच्छे खासे pi कॉइन्स को माइन कर सकते हो, बट आज के डेट में क्या है कि एक दिन के अंदर आप एक pi भी कॉइन को माइन नहीं कर सकते क्योंकि अभी माइनिंग रेट कम होता जा रहा है। और ये अच्छा इसीलिए है कि लिमिटेड कोई भी चीज़ अगर रहती है और मार्केट के अंदर उसकी डिमांड बनती है तो ऑटोमेटिकली जो लिमिटेड चीज़ है उसका प्राइस अप होना स्टार्ट हो जाता है, तो उसी को लिमिटेड लोग ही बाय कर पाते हैं। क्योंकि गाइज अभी के टाइम में बिटकॉइन बहुत एक्सपेंसिव है, हर कोई बाय नहीं कर सकता। बट आज से हम आठ दस साल पहले जाएं जब बिटकॉइन लॉन्च हुआ था तो उस टाइम पे उसका उतना कोई वैल्यूएशन नहीं था, बट धीरे धीरे करके आप देखोगे तो आज के डेट में बहुत पावरफुल वो क्रिप्टो करेंसी हो चुकी है जो लिमिटेड लोगों के पास है। अब चलते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ, limited network effect. Limited network effect के अंदर बेसिकली क्या है कि pi network एक प्रोजेक्ट है और वो बहुत सारे डाइवर्सिफाई करके अलग-अलग सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहा है। तो उसी की यहाँ पे बात की जा रही है, adoption and generate the diverse value. Third है lack of exchange and liquidity. Liquidity का मतलब सिंपल ये है कि सिंपल तरीके से आप उसको विड्रॉल कैसे कर पाते हो, क्योंकि बहुत सारी जो क्रिप्टो करेंसीज होती है उसका आपको एक्सचेंज के रूप में विड्रॉल देखने को नहीं मिलता, लिमिटेड एक्सचेंज के रूप में ही विड्रॉल देखने को मिलता है। तो अभी के टाइम में क्या है कि हमें लिक्विडिटी पे भी फोकस करना पड़ता है, क्योंकि अगर हम क्रिप्टोस को बाय कर रहे हैं तो हम अगर सेल करना चाहते हैं तो हम अपने अकाउंट में पैसा वापस ट्रांसफ़र कर लें, हम ये भी सोचते हैं। ऐसा नहीं कि हम लिक्विडिटी के लिए वेट करें। तो इस चीज़ पे बहुत ध्यान दिया जाता है। एक्सचेंजेस की बात यह है कि आप सभी मतलब सिंपल तरीके से एक्सचेंज कर पाओगे किसी भी फॉर्म में, चाहे फिएट में करना है किसी भी क्रिप्टो एक्सचेंज में करना है, ठीक है। फोर्थ है कंप्लीटिंग मार्केट कंडीशंस। तो इसके अंदर बेसिकली क्या है, experts notice that Pi network might face stiff competition from established cryptocurrencies in the highly competitive cryptocurrency market. Market के अंदर ऐसा नहीं है कि pi network ही एक बहुत अच्छी खासी क्रिप्टो करेंसी है फैन फॉलोइंग के मामले में, बहुत सी ऐसी और भी क्रिप्टो करेंसीज है और कोई भी अगर आप कंपनी ओपन करते हो तो आपके ऑलवेज कॉम्पिटिटर्स रहते ही हैं और उन कॉम्पिटिशन के अंदर आप सभी को अपना बेस्ट परफॉर्म करना होता है, तभी आप अच्छे तरीके से मार्केट के अंदर सस्टेन कर पाते हो। तो कॉम्पिटिशन ऐसा है कि pi network के लिए भी है। Pi network N F T, web three, metaverse, gaming और भी डिफरेंट टाइप ऑफ चीज़ों पर काम कर रहा है। ये बाकी जो क्रिप्टो करेंसीज है उनसे ये इस तरीके से बेहतर हो जाता है क्योंकि ये चार साल से ऊपर हो चुके हैं और इसके फ़ैन बेस भी बहुत अच्छा खासा हो चुका है। और जितने भी इसके पाइनियर्स हैं वो रियल पाइनियर्स है जो pi network को सपोर्ट करते हैं। कोई भी सेलिब्रिटी इस चीज़ को सपोर्ट अभी तक या नहीं करता, या बिलियनर मिलियनर की बात करें तो, तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों से ये बहुत अलग है और इसने बहुत सारे नंबर्स में अपने रिकॉर्ड्स वगैरह बना रखे हैं। फिफ्थ है रेगुलेटरी अनसर्टेनिटी। रेगुलेटरी अनसर्टेनिटी के अंदर बेसिकली क्या है, involving regulations and potential legal hurdles. किसी भी क्रिप्टो करेंसीज के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस भी बहुत मैटर करती हैं। अगर रूल्स एंड रेगुलेशंस को वो समझता है क्रिप्टो करेंसी, जैसे कि इंडिया के अंदर मान लो किसी क्रिप्टो करेंसी को सीबीडीसी से लिस्टेड करना है या किसी फॉरेन कंट्री के अंदर किसी भी क्रिप्टो करेंसी को लिस्टेड होना है, तो उस सिचुएशन में अगर वो गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस को मानता है तो कहीं ना कहीं वो एक तरीके से सेफ क्रिप्टो करेंसी कहलाती है और जो भी नॉर्मल लोग हैं वो उसके अंदर ईजिली अपनी इन्वेस्टमेंट को चालू कर देंगे, क्योंकि अब धीरे धीरे करके हर कंट्री के अंदर क्रिप्टो करेंसीज की वैल्यूज़ का पता चल रहा है और गवर्नमेंट भी इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रही है।
छठा है लैक ऑफ स्केलेबिलिटी। इसके अंदर क्या है, concern were raised about Pi network ability to scale effectively and accommodate and growing user base without technical limitation और परफॉर्मेंस इशू। जैसा कि आप सभी को पता है क्रिप्टो एक अलग कॉन्सेप्ट है, मोस्टली टेक्निकल कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे हर किसी को चीज़ें इतनी जल्दी समझ में नहीं आने वाली, बट इसको इतना सिंपल तरीके से बनाया जा रहा है, इतने सिंपल तरीके से इंटरफेस को रखा जा रहा है कि जो टेक्निकल चीज़ें होती हैं वो भी आपको बहुत ईजिली तरीके से समझ में आ जाएंगी। इसी वजह से आप देखोगे pi network के साथ बहुत सारे यूज़र्स भी जुड़ते जा रहे हैं और इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा लोग हैं जो क्रिप्टो के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट को चालू कर चुके हैं। तो यहाँ पे ये है, कोई भी चीज़ की हम बात करें, चाहे हम बात करें शेयर मार्केट की, तो उसके भी बहुत सारी ऐसे ब्रोकर एप्लीकेशंस आ चुकी हैं जो आप सभी को हर टाइप का एक तरीके से लेवल देती हैं। अगर आप बिगनर हो तो आप सभी के लिए बिगनर का इंटरफेस आता है, अगर आप इंटरमीडिएट लेवल के हो तो आप सभी को इंटरमीडिएट लेवल का दिखता है, ठीक है। अगर आप एडवांस लेवल की ट्रेडिंग करते हो तो आपको एडवांस लेवल वहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है। मतलब हर बंदे के लिए उसके हिसाब से दिया जाता है, जिससे कि आप सभी को, अगर आप नए हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे कैसे चीज़ें करनी है। एक बार कुछ चीज़ें आप समझ जाओगे ट्यूटोरियल देखने के बाद, बाकी आप अपने हिसाब से प्रो होते रहोगे टाइम टाइम अपनी इन्वेस्टमेंट को बढ़ाते बढ़ाते, नॉलेज को गेन करते करते। सातवीं है इन्वेस्टर परसेप्शन एंड ट्रस्ट। ये भी बहुत ज़रूरी है, कोई भी कंपनी पे कोई क्यों इन्वेस्ट करेगा पहले उसका ट्रस्ट भी देखना पड़ता है, ठीक है। एट्थ है market volatile and economical factor, क्योंकि मार्केट बहुत वॉलेटाइल है, क्रिप्टो की मार्केट बहुत वॉलेटाइल है। किसी भी क्रिप्टो का जो प्राइस होता है अलग अलग फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, अप एंड डाउन, और इसके अंदर इकोनॉमिकल फैक्टर भी बहुत ज़रूरी होते हैं। किसी भी कंट्री के अंदर अगर वॉर चल रहा है, ठीक है, तो वो भी एक फैक्टर है किसी भी प्राइस को अप एंड डाउन करने का। नाइन्थ है lack of real world integration. Lack of real world integration के अंदर ये चीज़ आती है कि pi जो क्रिप्टो करेंसी है वो अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर उन डेली जो हम टास्क कर रहे हैं उसको हिट कर रहा है। अगर हम कोई नेसेसरी आइटम खरीद रहे हैं तो उसकी भी हम पेमेंट फिएट करेंसी में करते हैं, बट pi network क्या कह रहा है कि अगर आपको इस वाली शॉप से कोई चीज़ बाय करनी है, जैसे आपने यूएसए के अंदर, नाइजीरिया, इंडिया और भी डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर आपने देखा है बहुत सारी पेमेंट के मेथड आ चुके हैं। कोई चाय की शॉप है, कॉफ़ी की शॉप है, वहाँ पर भी आप सिंपली pi कॉइन्स को पे करके आप चाय या कॉफ़ी ले सकते हो, जो कि बहुत नेसेसरी होता है, ठीक है। या आपको कोई एक्सपेंसिव प्रोडक्ट लेना है आप वो भी ले सकते हो। जो हम डेली बेसिस में चीज़ें यूज़ कर रहे हैं उसको बेसिकली हिट कर रहा है। दसवां है development and execution challenges. Development का मतलब वही है कि क्या क्या फ्यूचर में हो सकता है उसको पहले ही समझ के उस पर काम कर देना, जिससे होगा क्या कि जो लोग इस प्रोजेक्ट को ज्वाइन कर चुके हैं या आपके पास किसी भी नॉलेज है किसी भी टर्म में, जैसे कि आपके पास क्रिप्टो की डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोजेक्ट्स की नॉलेज है, जैसे कि वेब थ्री काम कैसे करता है, डाओ क्या होता है, मेटावर्स गेमिंग क्या होता है, तो आपको इसके बारे में पता है तो आप किसी भी क्रिप्टो कंपनी के अंदर अपनी रिसर्च को टाइट कर सकते हो कि यार ये कंपनी क्या रोड मैप रखती है, क्योंकि रोड मैप वगैरह भी आप सभी को जानना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारी क्रिप्टो करेंसीज क्या होती है ना, फेक होती है, तो आपको हर चीज़ सही तरीके से दिखाती नहीं है, चाहे वाइट पेपर की हम बात करें, रोड मैप्स की बात करें, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको चेकआउट करनी होती है। तो वो सब चीज़ें अगर वो विजिबल कर देती है और आप प्रीवियस उसका डेटा चेकआउट कर पाते हो और फिर आप कंपेरिजन वगैरह कर लेते हो, तब आप एक फाइनल अच्छी कंपनी के डिसीजन पे चले जाते हो कि हाँ ये जो कंपनी है मेरे को एक अच्छा बेनिफिट दे सकती है, क्योंकि यहाँ पे आपने रिसर्च और कंपेरिजन करके देखा है। अगर आपने किसी की बात सुन के किसी भी क्रिप्टो करेंसी क्रिप्टो करेंसी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दी तो कहीं ना कहीं इशू हो सकता है, क्योंकि आप तो यही बोलोगे ना कि फलाने ने बोला था कि इस वाले शेयर को बाय कर लो या फलाने ने बोला था इस वाले क्रिप्टो को बाय कर लो, ये बूम करने वाली है, और वो क्या हुआ एकदम से लॉस में चली गई। तो कहीं ना कहीं आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। अब हम बात करने जा रहे हैं जो मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में बोला था कि pi network की ऑफिशियल लॉन्चिंग के बारे में, तो उसी के रिलेटेड आर्टिकल भी आ चुका है। Pi network trademark officially approved. Pi network का जो ट्रेडमार्क है वो ऑफिशियली अप्रूव हो चुका है। Mainnet launch date set for June 28। तो यहाँ पे आप साफ साफ देखते हो मैंने जो लॉन्च की डेट बताई जा रही है वो 28 जून 2024 की सेट की गई है। इसके पीछे क्या रियलिटी है वो भी हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं ट्रेडमार्क के बारे में आप सभी बता दूँ तो स्टेटस डेट की अभी हम बात करें तो 1 फरवरी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है 2024 के अंदर, और लिखा गया है status date on February first 2024 the approval of the trademark adds a layer of a protection to Pi Network brand identity. तो कहीं ना कहीं pi network की जो ब्रांडिंग है वो इसके थ्रू और स्ट्रॉन्ग होती है, क्योंकि इनका ट्रेडमार्क आ चुका है, मतलब कि अब इनका नाम अच्छे तरीके से रजिस्टर हो चुका है, ठीक है। तो ये एक पॉजिटिव सिग्नल होता है किसी भी क्रिप्टो करेंसी के लिए, ठीक है। और यहाँ पे हम बात करते हैं कि pi network की जो डेट है उसके बारे में क्या चीज़ें बताई जा रही है। तो यहाँ पे लाइन लिखी गई है, with the trademark officially approve all eyes are now on the highly anticipated mainnet launch schedule. तो सबको जैसा कि यहाँ पे ट्रेडमार्क अप्रूव हो चुका है तो कहीं ना कहीं सबकी जो अब निगाह है कि अब ओपन मेनेट आएगा, तो उसी चीज़ की यहाँ पे बात की जा रही है। Anticipated mainnet launch schedule for June twenty eight two thousand twenty four. This marks a pivotal moment for Pi Network, ठीक है। कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा एक तरीके से सेलिब्रेशन का मौका है pi network के उन सभी पाइनियर्स के लिए जो इस चीज़ को बहुत पहले से सपोर्ट कर रहे थे या जो अभी इसको ज्वाइन कर रहे हैं, सपोर्ट भी कर रहे हैं। और लिखा गया है the mainnet launch on June 28 2024 is a poised to unlock new opportunities for Pi Network, allowing users to experience the full potential of the decentralised ecosystem. तो कहीं ना कहीं जब ये ऑन द फ्लोर आ जाएगा तो आप सभी के सामने सारे फीचर्स अनेबल होते हुए देखने को मिलेंगे जो आप नॉर्मल क्रिप्टो करेंसीज के अंदर देख पाते हो। सो दोस्तों, इस आर्टिकल में कितनी सच्चाई है अब हम उसकी बात कर लेते हैं। तो कहीं ना कहीं इस आर्टिकल के अंदर ओवरऑल पॉजिटिव बात ही की जा रही है और मैं आप सभी को कुछ फैक्टर्स अभी क्लियर कर देता हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है 1 फरवरी से 3 मार्च तक का हैकथॉन चलने वाला है और मार्च में मतलब स्टार्टिंग में ये ख़त्म हो जाएगा, जिसमें एप्लीकेशंस क्रिएट होती हैं। और उसके बाद जो 14 मार्च है वो pi network का एनिवर्सरी डे है। तो कहीं ना कहीं चांसेस बन सकते हैं कि 14 मार्च तो इन्होंने यहाँ पे डेट की बात ही नहीं करी, वो इसलिए नहीं बात करी क्योंकि शायद ये केवाईसी के रिगार्डिंग चीज़ों को इम्प्रूव कर रहे हो, क्योंकि केवाईसी इम्प्रूव करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर केवाईसी इंप्रूव नहीं होगी तो आप ओपन मेननेट का पार्ट नहीं बन पाओगे। और बात रही यूटिलिटी को लेके, तो यूटिलिटी को लेके इनके इन्होंने अभी जो एक फरवरी से तीन मार्च तक का स्टार्ट किया है टाइम, तो इस ड्यूरेशन के अंदर बहुत सारी टॉप की एप्लीकेशंस क्रिएट हो जाएंगी। और बात रही केवाईसी के जो एआई की बात करते हैं या जो टेक्निकल चीज़ों को अपडेट करने की बात करते हैं, वो भी साथ में चल रही है। तो ऐसा हो सकता है कि जून 28 को इसकी ऑफिशियल लॉन्चिंग हो जाए, ठीक है। इसको मैं आप सभी को बता दूं, मैं परसेंटेज की बात करूं तो 70-60% का आप चांस ले सकते हो कि ऑफिशियली लॉन्चिंग हो जाएगी, क्योंकि 100% की हम बात इसलिए नहीं कर पा रहे क्योंकि अभी ऑफिशियल पाई को टीम की तरफ से नहीं आया। ये आर्टिकल्स अभी जो हम देख पा रहे हैं उसको मैंने आपको देख के बताया है। तो I hope so कि आप चीज़ों को समझ रहे होगे। और अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।